हेलो स्टूडेंट्स वल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल सो कॉंटिन्यू कर रहे हैं मिस्लेनियस एक्सराइज फॉर्म कोशन नंबर फाइव तो आपके पास यह value थी कुछ इस तरह से मैंने इसको name दे दिया है y यहाँ पर आपको इसको कैसे perform करना है easy way में तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस टर्म को cos inverse x by 2 as it is रहने दो यह जो x by 2 है यह angle में है cos inverse के यह जो denominator में value है इसको power की form में कैसे लिख सकते हो आप 2x plus 7 इसकी power क्या हो जाएगी हाँ right क्योंकि root की power को आप इस तरह से लिख सकते है right so next step में इस portion को मैं numerator में लिखना चाहूंगी तो यह जो power है वो negative में आएगी जब यह numerator में लिखा जाएगा right so आपके पास value कुछ इस तरह से होगी cos inverse x by 2 product with 2x plus 7 and इसकी power होगी minus 1 by 2 so यहाँ पर जो मैं formula apply करूंगी differentiation with the help of product rule so इसको मालोगे first function इसको मालोगे second function right so यहाँ पर dy upon dx हो जाएगा right यहाँ पर first function as it is cos inverse x by 2 as it is differentiate करोगे आप इस term को so जब आप इस term का differentiation करोगे तो आपके पास value की आएगी वो मैं आपको यहाँ पर लिख रहे हूं power है जो minus 1 by 2 वो आगया जाएगी then 2x plus 7 की power में 1 power minus 1 हो जाएगी right so जैसे हम x to the power n का differentiation करते है exactly मैंने वो ही perform किया है वहाँ पर nothing else तो यहाँ पर इसका differentiation करते हुए यहाँ तक जब आप पहुंच जाओगे तो इसके बाद chain rule की help के साथ इस value का भी differentiation होगा right so 2x plus 7 का differentiation होगा only 2 right क्योंकि 7 का differentiation constant का always 0 and यहाँ पर 2 as it is and x का differentiation होगा 1 so यह तो था आपने जब इस value को differentiate के आपके पास यह term i so अब यह जो differentiation इस term का हो चुके है उस term को oppositives लिख दो अब आपको differentiate करने है इस term को so differentiation of cos inverse is minus 1 upon root में 1 minus angle का square so x by 2 का square so यहाँ पर इतना आपने ध्यान में रखने है जब आप इस term का differentiation कर रहे थे तो आपने value तो लिखती है उसकी differentiation की so with the help of chain rule इसके angle का भी differentiation होगा so simple x होता तो उसका differentiation होता 1 तो value आपकी 1 आप लिखी चाहें ना लिखी एक ही बात है लेकिन x by 2 है तो इसका differentiation करेंगे तो value आपको मिलेगी 1 by 2 so 1 और 2 denominator में ultimately यह 1 उपर है numerator में और 2 denominator में root के साथ इस तरह से है ठीक है so यहाँ पर इसको simplify करके लिखना है next step में और वो कैसे यहाँ पर यह 2 denominator में है यह numerator में है so यह cancel out होगी है terms यह जो negative है इसने इस पूरी term को negative बना दिया है और यहाँ पर 2 x plus 7 की जो power है इसको calculate करोगे तो minus 3 by 2 आई की ठीक है so इतना portion मैंने solve किया तो value आपकी आई minus cos inverse x by 2 and इस value के उपर minus 3 by 2 अब यहाँ पर भी एक minus है तो यहाँ पर इस plus को वो minus कर देगा ठीक है यह term as it is and यहाँ पर क्या है उपर 1 इसके साथ ठीक है और denominator में क्या है root में जो value है उसको देखो मैं कैसे लिख रहे हूँ ultimately root के अंदर क्या है 1 minus x by 2 का square so ultimately आप जब इसको अलगलग करके लिखोगे x के उपर भी square है मतलब 2 के उपर भी square है ठीक है so यहाँ पर देखो मैं सिरफ इस root के अंदर की value को solve करके दिखा रही हूँ यहाँ पर यहाँ पर जैसे ही मैंने root के अंदर 1 minus x square और 2 square लिखा क्यों हूँ लिखा क्योंकि इस x by 2 के उपर पूरा square था तो मैं इसको अलगलग करके लिख सकते हूँ ठीक है इसका मतलब क्या है 2 का square that means 4 ठीक है और base में क्या होगा 2 का square या फिर 4 भी लिख सकते हूं और उसके उपर भी гया तो चाहे इस तरह से लिखो, चाहे इस तरह से लिखो, value क्या आपको मिल रही है, 2, नीचे आपके पास value मिल रही है, 2, तो जब आपका root हटता है, तो आपको ये value कैसे दिखेगी, root के अंदर जो value है, that means 4 minus x square, और जैसी ही आप ये वल्ला जो इसका lcm लेने के बाद base आएगा, वो भी उसका root हटा देंगे, क्योंकि automatically हट रहा है, तो वो आपको value दिखेगी only 2, ठीक है, so आपने यहाँ पे देखा है, सास में क्या चल रहा है, 1 upon 2, so denominator में यहाँ पे 2 था, और इसके नीचे भी आपके पास एक 2 बच चुका है, तो 2 से 2 ये cancel हो रहा है, क्योंकि अब यहा यहाँ पे उपर 2 है और नीचे 2 है, तो यह cancel out होजेगा automatically, right, so आपके पास कैसे values आएंगे, यहाँ पे, cos inverse minus 7 में चल रहा है, यह वली चो value है, अगर negative में है इसकी power, अगर इसकी power को positive बनाना है मुझे, तो यह नीचे चल जाएगी, right, so 2x plus 7 को जैसे ही मैं नीचे 1 क्योंकि यह जा चुकी है नीचे power, और 2x plus 7 की power half हो जाते है, नीचे आते ही, ठीक है, positive में, और यह 2 से 2 cancel हो चुक है, और नीचे के बचा है, सिरफ root, that means 4 minus x के, अब इस half को, जो power है, इसको root में भी लिख सकती हूं, right, so आपका final answer क्या है, कि minus की term है, ncrt answer में उन्होंने बा root, मतलए यह विली term में पहले लिख रहे हूं, इसको मैं बाद में लिख रहे हूं, आगे पीछे लिख सकते हो, कोई बात नी, 4 minus x square इसके साथ, plus, क्योंकि minus बहार जा चुक है, तो दोनों positive हों गी अंदर terms, यहाँ पर यह विली term अंदर, cos inverse x by 2, इसके नीचे के है, 2x plus 7 के 3 by 2, so, यह आपका final answer आया है, calculate करने के बाद, differentiation, सिरफ हमने product rule की help के साथ, differentiate के है, और आपने easily अपना answer पा लिया है, right, now, let's see, next question, आपके पास यह value है, मैंने इसको name दे दिया है, y, आपको इसमेर, dy by dx के value, find out करनी है, right, so, आपको differentiate करना है, with respect to x, लेकिन, differentiation करने से पहले, इस को सबसे पहले simplest form में हम लेकर आएंगे, और वो क्यों, क्योंकि बाहर है, आपके पास court inverse, और अंदर भी आपको क्या value चाहिए, ताकि जो आपका यह जो angle है, वो simplest form में आपको दिखे, अंदर भी अगर आप court की form में लेकर आते हैं कुछ value, तो court inverse और court तो automatically cancel हो जाएंगे, औ तो basic funda यही है कि आप इस term को court की form में लेकर आएंगे, और यहां पे हम इसको court की form में कैसे लेकर आएंगे, यह भी बहुत important steps यहां पे हैं, तो यहां पे सबसे पहले exactly आपके पास two terms आपको exactly दिख रही हैं, right, one plus sine x या फिर one minus sine x, ठीक है, ऊपर भी और नीचे भी, ठीक है, तो हम इसकी जगा क्या क्या values को put करने जा रहे हैं, सबसे पहले आपको यह देख रहे हैं, तो एक है आपके पास one plus sine x और एक है आपके पास one minus sine x, तो यहां पे इतना देख लो कि मैं इन two terms की जगा value क्या put करने वाली हूं, सबसे पहली बात, sine x की जगा मैं यहां पे वर्मल sin twice of a से because इसको हम लिख सकते हैं 2 sin a cos a तो अगर यहाँ पर angle a होता simple a तो यहाँ पर value क्या होती उसकी आधी that means a by 2 ठीक है तो यही formula आपने पहले भी पढ़ रखा है तो यही मैं आपको बता रहे हूँ कि simple sin x को आपको इस form में लिख रहा है तो इतना अगर आपने देख लिए है कि आपने इस value को x by 2 की form में change करके लिखा है तो आप definitely 1 को भी x by 2 की form में ही angle की form में ही ले कर आएंगे आपके पास same angle होना चाहिए तभी आप इसको identity की form में लिख पाएंगे right क्योंकि यहाँ पर बनेगी एक identity जब आप इसको simplify करेंगे ठीक है तो यहाँ पर sin x की जगा आपके पास मैंने value बता दी है हम वो put करेंगे अब बात आती है 1 की जगा हम क्या value put करेंगे लेकिन सबसे पहले इतना आपको पता है कि आपने पढ़ रख रहे है sin square a plus cos square a equals to 1 मतलब अगर angle यहाँ पर same होता है और यह identity आपको पता है कि यह equal होती है 1 के तो मतलब हम 1 को इसके equal रख सकते हैं तो यहाँ पर मैंने जैसे की बताए कि आपका sin x की value कुछ इस तरह से है तो इसमें angle आपको किस तरह से दिख रहा है x by 2 ठीक है तो यहाँ पर 1 के लिए भी मैं x by 2 angle में ही इसको लिखूंगी तो ultimately sin square x by 2 plus cos square x by 2 is equals to 1 अभी भी इसका मतलब same ही है अगर आपके angle same है और sin square plus cos square add हो रहे है तो इसका मतलब किया है equals to 1 यह identity आपने 10th class में भी पढ़ रखी है यहाँ पर मैं 1 की जगह यह value तो put करूंगी ही करूंगी लेकिन यहाँ पर भी एक important step क्या है आपको क्या करना है कि cos square की value को पहले लिखना है और sin square की value को बात में लिखना है और इसके पीछे यह reason क्या है कि cos को ही पहले आगे लिखना है इसलिए कि आपको जब इन values में put कर देंगे respective places पे आप जब यह values को put कर देंगे तो आपके पास जो value solve होकर आएगी वो automatically आप ध्यान से देखोगे तो cos की value उपर बचेगी और sin की value आपके पास नीचे बचेगी तो जिसको हम caught की form में लिख पाएँगे और caught ही मुझे चाहिए यहाँ पर क्योंकि caught inverse क्या है पाहर तो इसलिए यह cost की value को आपको लिखना पहले important है तो अब मैं 1 की जगा यह value put करने जा रही हूं यहाँ पर 1 प्लस sin x जहाँ जहाँ पर है उसकी जगा मैं यह value put कर दूँगी that means cos square x by 2 plus sin square x by 2 और sin x की जगा आपको क्या लिखना है यह value तो यहाँ पर देखो आपको किस थाना से value दिख रही है यह मान लो cos को a sin को मान लो b तो यह क्या है इसकी उपर square है लिख दो यह क्या value है 2 sin को क्या माना है आपने b cos को क्या माना है आपने a तो यहां से आप इसको क्या देख रहे हैं एक identity देख रहे हैं A का square प्लस B का square प्लस twice of A B इसको आप क्या लिख सकते हो A प्लस B का whole square ठीक है तो इस property को आप close करके इस तरह भी लिख सकते हो that means cos जो A की value है वो आगे आएगी B जो sine की value है वो पीछे आएगी और उन दोनों को add करके उसका square लिख सकते हो आप इस तरह से so ultimately इसको मैं थोड़ा space दे रहे हूँ so यहां पर ultimately इसको क्या लिख होगे आप cos x by 2 B की value sine x by 2 का square क्योंकि अब इसको अगर आप open भी करते हो तो आपके पास ultimately यही value आती है तो ultimately आप इस portion को इस तरह से लिख सकते हो clearly ठीक है तो यह तो था 1 plus sine x के लिए अब देखो आपके पास क्या है 1 minus sine x so 1 की जगा मैंने लिखा cos के और x by 2 plus sine के और x by 2 अब यहां पर क्या है minus अब यहां पर sine x के जगा तो वही value आएगी so sine x के जगा वही value आपके पास आएगी that means 2 sine x by 2 cos x by 2 अब आपने इतना देखा कि यहां पर आपके पास क्या है 1 minus है ठीक है अगर मैं इसको लिख रही हूँ a का square plus b का square लिख रही हूँ और यहां पर minus है twice a b लेकिन एक बात बताओ यहां पर कोई तो value negative रही होगी तब ही तो यहां पर आपको क्या दिख रहा है यह minus में यहां पर मैंने sine x के साथ minus क्यों लिखा है क्योंकि अगर आप जैसे ही minus करते हो इसके साथ तो यहां पर तो value आपको positive में ही मिलेगी that means a का square plus b का square तो हमें जैसे कि इसको भी identity की तरह लिखना है like this तो यहां पर सब positive था तो हमने सब कुछ positive में ही लिखा है लेकिन यहां पर एक minus है तो ultimately a या b में से कोई तो value negative रहाएगी तब ही आपकी identity बनेगी तो यहां पर आपको मैंने बताए कि आपके पास cause की value positive में होने चाहिए पहले होने चाहिए और तभी मैंने यहां पर sign की value क्या कर दिया है negative तो यहां पर हमने इसको minus में इसलिए लिखा है क्योंकि हमें इसको identity की form में इसी तरह से close करके लिखना है लेकिन जैसे कि यहां पर minus है तो definitely आपके पास in a और b में से कुछ न कुछ तो negative रहा होगा तभी आप इसको a minus b की form में लिख पाएंगे that means यहां पर आप इस identity को a का square plus b का square minus twice of a b किस तरह से आप देख रहे हैं a minus b का square तो यहां पर आपके पास क्या value आएगे इसके accordingly cos x by 2 minus sin x by 2 का square अगर आप इसको open करते हैं exactly आपके पास क्या value आएगी like this so इस value की जगा आप क्या लिख सकते हैं directly यह simply यहां पर a minus b की whole square है और यहां पर a plus b का whole square है nothing else और यह कैसे possible हुआ है यह भी मैंने आपको बता दिया है कि आपके पास sign की term अगर आप negative में लेते हो तब ही यह value आपको क्या करती है एक identity negative के form में दिखती है ठीक है so अब इस value को आप देख रहे हो square में हैं दोनों values 1 plus sin x और 1 minus sin x दोनों values क्या है square में है तो यह value 1 plus sin x अगर root में जाएगी तो root और square क्या हो जाएगा cancel so after applying the 1 plus sin x and 1 minus sin x value in the respective places आपके पास यह value आएगी कुछ इस तरह से clearly मैंने आपको बताएगी root और square क्या हो जाते हैं cancel तो यह value आपको next step में कैसे दिखेगी exactly like this cos x by 2 plus sin x by 2 plus यहाँ पे भी root हट चुके है cos x by 2 minus sin x by minus sin x by 2 and नीचे भी आपके पास root हट चुके है तो cos x by 2 plus sin x by 2 अब यहाँ पर देखो कि minus है term ठेक है root तो हट चुके है definitely लेकिन बाहर क्या है minus तो यहाँ पर जैसे ही minus होगा तो यह value क्या होगी positive तो आपके पास value क्या हैगी अब clear पता चल रहा है कि आपके पास numerator में यह और यह term cancel हो रही है यह positive में है यह negative में cancel हो गई और यहाँ पर cos की value क्या हो रही है cancel तो यह minus 1 है तो आपके पास numerator में twice of cos x by 2 क्योंकि two values हैं आपकी cos x by 2 होगी तो twice of cos x by 2 ऐसे ही नीचे sin x by 2 के two values add हो रही है like this two से two cancel cos upon sign को आप क्या लिख सकते हो cot की form में और बाहर क्या चल रहा है cot angle क्या होगा x by 2 यह automatically cancel हो गया आपके पास y की value क्या चल रही है exactly x by 2 आई है तो आप करोगे differentiating with respect to x तो आपके पास value क्या आईगी 1 by 2 एक constant term है x का differentiation होगा 1 so 1 upon 2 is your final answer so next video में continue करेंगे इसी exercise के साथ thank you student for watching this video please like share and subscribe to my channel